दोस्तों 9 फरवरी दिन शुक्रवार के दिन साल की सबसे बड़ी अमावस्या मौनी अमावस्या। इस दिन माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से बना दिव्य और दुर्लभ महाशुभ संयोग काल सर्प योग। बारह राशियों में से छह राशियाँ होंगी। करोड़पति माला माल यूँ कहे कि अब माता लक्ष्मी जी की कृपा से बारह राशियों में से छह राशि वालों को 9 फरवरी, यानी कि मौनी अमावस्या के दिन स्वयं विधाता भी नहीं रोक सकते करोड़पति बनने से, मालामाल बनने से। अब माता लक्ष्मी जी स्वयं इन छह राशि वालों के जीवन के सभी दुख, दर्द और कष्ट दूर करने वाले हैं और अब इन छह राशि वालों के जीवन में माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आने वाली है। अपार खुशियाँ ही खुशियाँ, जिससे अभी छह राशि वालों का जीवन बदल जाएगा दोस्तों। ये राशियाँ कौन कौन सी है जो माता लक्ष्मी जी की कृपा से 11 जनवरी मौनी अमावस्या के दिन करोड़पति बनने वाली है, धन से मालामाल बनने वाली है। आज इस वीडियो में हम आपको उन भाग्यशाली राशियों के बारे में बताने वाले हैं, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें, बिल्कुल भी वीडियो को मिस ना करें, क्योंकि यह वीडियो छह राशि वालों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है। दोस्तों, वीडियो को शुरू करें। सबसे पहले माता लक्ष्मी जी के सच्चे भक्त इस चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को एक लाइक अवश्य कर दें और कमेंट बॉक्स में जय माता लक्ष्मी जी अवश्य लिखें, जिससे माता लक्ष्मी जी की कृपा आपके और आपके परिवार के ऊपर सदैव बनी रहे। दोस्तों, आपको बता दें, हिंदू धर्म में अमावस्या का दिन बेहद खास माना जाता है। इस दिन स्नान, दान, पूजा पाठ में तर्पण आदि करना लाभकारी माना गया है। दोस्तों, आपको बता दें कि सनातन धर्म में मौनी अमावस्या की तिथि का विशेष महत्व है। इस अवसर पर जगत के पालनहार भगवान विष्णु की पूजा व्रत करने का विधान है, साथ ही पिंड दान और पितरों का तर्पण किया जाता है। मान्यता के अनुसार मौनी अमावस्या तिथि पर गंगा स्नान, पूजा, जप तप और दान करने से साधक को शुभ फल की प्राप्ति होती है। कहा जाता है कि तर्पण करने से पूर्वज प्रसन्न होते हैं, उनकी कृपा व्यक्ति पर सदैव बनी रहती है। इस बार साल 2024 की सबसे बड़ी मौनी अमावस्या 9 फरवरी को है। धार्मिक मत है कि अमावस्या के दिन कुछ चीजों का दान करने से व्यक्ति का जीवन सुखमय होता है और पितृदोष से छुटकारा मिलता है। चलिए जानते हैं मौनी अमावस्या के दिन किन चीजों का दान करना शुभ होता है। मौनी अमावस्या पर मूंगफली, गेहूँ, गुड़ और तांबा का दान करें। माना जाता है कि ऐसा करने से साधक को पितरों के साथ सूर्य देव की कृपा प्राप्त होती है। पौष अमावस्या के दिन कपूर, चावल, दूध और घी का दान करें। इन चीजों का दान करने से वैवाहिक जीवन सदैव सुखमय रहता है।
इसके अलावा कि मौनी अमावस्या की रात्रि को नदी में दीप दान करना चाहिए। ऐसा करने से यमराज खुश होते हैं। व्यक्ति को मृत्यु के बाद यमलोक के कष्ट नहीं सहने पड़ते हैं। मौनी अमावस्या पर गरीबों को जूते चप्पल का दान करना चाहिए। मान्यता है कि जूते चप्पल दान करने से घर में खुशहाली आती है। पितरों को प्रसन्न करने के लिए मौनी अमावस्या के अवसर पर अगर संभव हो तो वस्त्रों का दान करें। गरुड़ पुराण के अनुसार मौनी अमावस्या पर धोती, गमछ समेत अन्य कपड़ों का दान करने से भी पितृ प्रसन्न होते हैं। धार्मिक मान्यताओं के मुताबिक पौष का महीना पितरों के लिए अहम माना गया है। इस माह में पिंड दान, तर्पण और श्राद्ध आदि किए जाते हैं, जिससे पूर्वजों की आत्मा की शांति प्राप्त होती है। मौनी अमावस्या के दिन पितृदोष से छुटकारा पाने के लिए कई उपाय किए जाते हैं। तर्पण करने से आर्थिक, शारीर और मानसिक रूप से जीवन सदैव सुखमय रहता है। दोस्तों, चलिए अब बात करते हैं उन खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों की, जिन खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों पर माता लक्ष्मी जी की कृपा होने वाली है। उन खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों में से जो पहली राशि आती है वह है मकर राशि। मकर राशि वालों को बता दें कि आपके ऊपर माता लक्ष्मी जी की अपार कृपा दृष्टि बनी रहेगी, जिससे इन्हें धन लाभ प्राप्त होने की संभावना है। आपको बता दें कि इस राशि के लोगों को व्यापार और व्यवसाय में वृद्धि होगी। जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें पद में तरक्की मिलेगी। जो लोग विदेश में रहकर नौकरी करना चाहते हैं या पढ़ाई करना चाहते हैं उन्हें विदेश में नौकरी और पढ़ाई करने की संभावना बन रही है। साथ ही साथ इस राशि के लोगों की आय में वृद्धि होगी। जो लोग व्यापारी हैं उनको व्यापार में ज्यादा मुनाफा होने की संभावना बनी हुई है। आप अपने सभी कार्य को सफलतापूर्वक पूरा करेंगे। माता लक्ष्मी जी की विशेष कृपा मकर राशि वालों आपके ऊपर बन रही है, जिससे आपके जीवन के सभी दुख दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं और आपको अपने जीवन में मिलने वाली है अब अपार खुशियां ही खुशियां, जिससे मकर राशि वालों आपका जीवन बदल जाएगा। जी हां दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि है वह है मेष राशि। मेष राशि वालों को बता दें कि माता लक्ष्मी जी की कृपा से आप लोगों के लिए समय बहुत ही अच्छा आने वाला है। माता लक्ष्मी जी आपके ऊपर बेहद प्रसन्न है। आपके मान सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। मेष राशि वालों, जिसकी वजह से समाज में आपकी प्रशंसा की जाएगी। और आपको बता दें कि माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपको अब सफलता के नए अवसर प्राप्त होने वाले हैं। उन अवसरों को प्राप्त करके आप अपने जीवन में आगे बढ़ेंगे। आपको बता दें, जो भी आपके रुके कार्य थे वे अब समय पर पूरे होने लगेंगे। आपको बता दें कि जो भी कार्य आप शुरू करना चाहते हैं उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी।
दोस्तों, माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से मेष राशि वालों आपके आय के साधनों में वृद्धि होगी। दोस्तों, माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपको धन लाभ प्राप्ति के अनेकों अवसर प्राप्त होंगे। आपके घर परिवार में खुशनुमा माहौल रहेगा, साथ ही साथ आपके कारोबार में वृद्धि होगी। सामाजिक क्षेत्रों में सफलता प्राप्त होगी। अचानक से धन लाभ प्राप्ति के आपके लिए संभावना बन रही है। साथ ही साथ यदि आप नया वाहन या मकान खरीदने को लेकर कोई योजना बना रहे हैं तो यह योजना भी आपकी अवश्य ही सफल होगी। माता लक्ष्मी जी की विशेष कृपा मेष राशि वालों आपके ऊपर बन रही है। समय अब आपके पूर्णता पक्ष में है। समय का आप भरपूर लाभ उठाएँ और समय को अपने हाथ से ना जाने दें। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है वो राशि है वृषभ राशि। वृषभ राशि वालों को बता दें कि अब माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपको बहुत जल्द कोई शुभ संदेश मिलने के योग्य बन रहे हैं। दोस्तों, आपके द्वारा की गई मेहनत का अब आपको फायदा प्राप्त होगा। आपको बता दें, माता लक्ष्मी जी की कृपा से ही आपकी आर्थिक स्थिति पहले से बेहतर होगी। आपके रुके हुए कार्य अब सफलतापूर्वक बनेंगे। दोस्तों के साथ मेलजोल बढ़ेगा। साथ ही साथ इस राशि के लोगों को अनेक प्रकार के लाभ, धन लाभ और बड़ी सफलता की प्राप्ति होने वाली है। वृषभ राशि वाले लोगों को परिवार और जीवन साथी का पूरा सहयोग प्राप्त होगा। आपकी मधुर वाणी की वजह से आपके सभी कार्य पूरे होंगे। माता लक्ष्मी जी की विशेष कृपा आपके ऊपर बनी हुई है, जिसकी वजह से आपको धन संबंधित जो भी परेशानियां हैं वे सभी परेशानियां दूर होंगी। और साथ ही साथ जो भी कार्य आपके सालों साल से रुके हुए थे वे कार्य अब आपके सफलतापूर्वक पूरे होंगे। आपको बता दें कि माता लक्ष्मी जी की विशेष कृपा वृषभ राशि वालों आपके ऊपर बन रही है। आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे और अपने जीवन में आगे बढ़ेंगे। आप अपनी सफलताओं के अब झंडे गाड़ देंगे, जिससे दुनिया आपका जलवा देखेगी। कहना गलत नहीं होगा, माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से अब आपके लिए समय बहुत ही अच्छा साबित होने वाला है। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है वह है कन्या राशि। दोस्तों, कन्या राशि वालों को बता दें कि माता लक्ष्मी जी की विशेष कृपा आपके ऊपर बनी हुई है। कन्या राशि वालों आपको बता दें, न केवल आपको धन लाभ होगा बल्कि आपके व्यापार में खूब वृद्धि भी होगी। इसके अलावा जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें नौकरी में पदोन्नति के साथ साथ वेतन वृद्धि के भी पूरे योग्य हैं। साथ ही साथ जो लोग विदेश में नौकरी करने का सपना देख रहे हैं उनका यह सपना पूरा होने के योग्य बन रहे हैं।
माता लक्ष्मी जी की विशेष कृपा कन्या राशि वालों आपके ऊपर बन रही है। साथ ही साथ जो लोग व्यापार करते हैं उन्हें व्यापार में अधिक मुनाफा होगा। धन लाभ प्राप्ति के अनेक अवसर कन्या राशि वालों अब आपको मिलने वाले हैं। साथ ही साथ जो लोग संतान प्राप्ति की इच्छा रखते हैं उन्हें संतान प्राप्ति होगी और साथ ही साथ उनके घर परिवार में खुशनुमा माहौल रहेगा, प्रेम संबंध मजबूत होंगे। साथ ही साथ आपके सभी कार्य सफलतापूर्वक पूरे हो जाएंगे। साथ ही साथ जो लोग नया वाहन या घर खरीदने की योजना बना रहे हैं तो वो योजना भी इनकी अवश्य ही सफल होगी। माता लक्ष्मी जी की आपके ऊपर कृपा दृष्टि बनी हुई है, जिससे आपकी समस्त मनोकामनाएं पूरी होंगी। और माता लक्ष्मी जी अब आपको अपने जीवन में अनेक प्रकार के लाभ, धन लाभ और सफलता की प्राप्ति होने वाली है, जिससे कन्या राशि वालों आपका जीवन बदल जाएगा। जी हां दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है वह है सिंह राशि। दोस्तों, सिंह राशि वालों को बता दें, माता लक्ष्मी जी की कृपा से ही आपके लिए समय अब बहुत ही बेहतरीन होने वाला है। आपको बता दें, आपको ना केवल मान सम्मान मिलेगा बल्कि समाज द्वारा आपकी काफी तारीफ भी की जाएगी। इसके अलावा आपको अपने जीवन में ऐसे नए अवसर मिलने वाले हैं जिससे आपके जीवन में अच्छा बदलाव होगा। जी हां दोस्तों, माता लक्ष्मी जी की कृपा आपके ऊपर बन रही है। इसके साथ ही आपको काफी धन लाभ भी होगा। जहां एक तरफ परिवार में खुशियों का माहौल बना रहेगा, वहीं दूसरी तरफ व्यापार में वृद्धि होगी। सिंह राशि वालों, अब आपको चारों तरफ से लाभ ही लाभ मिलने वाला है। माता लक्ष्मी जी की कृपा आपके ऊपर बन रही है। साथ ही साथ जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें नौकरी में पदोन्नति के साथ साथ वेतन वृद्धि के भी पूरे योग बन रहे हैं। सिंह राशि वालों, आपको बता दें, माता लक्ष्मी जी की कृपा से अब आपके लिए धन प्राप्ति के अनेकों अवसर प्राप्त होंगे, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा और आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। इसके साथ ही आपके घर परिवार में खुशियों का माहौल रहेगा। जो लोग संतान प्राप्ति की इच्छा रखते हैं उन्हें संतान प्राप्ति का सुख मिलेगा, जिससे घर परिवार में खुशियां ही खुशियां होंगी। दोस्तों, आपको बता दें कि माता लक्ष्मी जी की कृपा से सिंह राशि वालों अब आपके जीवन में आपको अपार खुशियों की प्राप्ति होगी, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा। कहना गलत नहीं होगा। सिंह राशि वालों, माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से अब समय आपके लिए पूर्णता पक्ष में है। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है वह है धनु राशि। धनु राशि वालों को बता दें कि माता लक्ष्मी जी की कृपा से अब आपको बहुत जल्द अच्छी खबर मिलने के योग्य बन रहे हैं। जी हां दोस्तों, आपको बता दें आपकी मेहनत का अब आपको फल मिल मिलने वाला है। आपको बता दें, जो आपने मेहनत की है उसका फल अब आपको प्राप्त होगा, जिससे आपकी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा।
आपको बता दें, आपके रुके हुए कार्य माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से अब समय पर पूरे होंगे। आपको अपने परिवार तथा दोस्तों का पूरा साथ मिलेगा। आपको बता दें कि आप लोगों के ऊपर माता लक्ष्मी जी की असीम कृपा बनी हुई है और माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपके धन संबंध जो भी परेशानियां थीं वह अब दूर हो जाएंगी और आपको धन प्राप्ति के अनेकों अवसर प्राप्त होंगे। धन में खूब वृद्धि होगी और अनेक प्रकार के लाभ, धन लाभ और बड़ी बड़ी सफलताएं अब आपको प्राप्त होने वाली है। आपको बता दें कि माता लक्ष्मी जी की कृपा आपके ऊपर विशेष रूप से बन रही है। साथ ही साथ आपको बता दें, जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें नौकरी में पदोन्नति के साथ साथ वेतन वृद्धि के भी योग्य हैं। आपको बता दें कि माता लक्ष्मी जी की कृपा से धनु राशि वालों आपके जीवन की समस्त परेशानियों का अब अंत होगा और आपको आपके जीवन में मिलने वाली है अब अपार खुशियां ही खुशियां, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा। इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है वह है कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों को बता दें कि माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपके जीवन में अब खुशियों का भंडार आने वाला है। जी हां दोस्तों, माता लक्ष्मी जी आपके ऊपर बेहद प्रसन्न है। आपके जीवन में अब आपको बहुत बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कुंभ राशि वालों, आपने जो मेहनत की है उस मेहनत का अब आपको फल प्राप्त होने वाला है। साथ ही साथ जो भी आपके रुके हुए कार्य हैं वे कार्य अब सफलतापूर्वक पूर्ण होंगे और साथ ही साथ जो लोग व्यापार करते हैं उन्हें व्यापार में लाभ मिलेगा। उनका व्यापार दिन दुगना रात चौगुना तरक्की करेगा। उनको हर तरफ से अब लाभ ही लाभ मिलेगा। कुंभ राशि वालों, अब आपके जीवन में चारों तरफ से खुशियां ही खुशियां आने वाली हैं। माता लक्ष्मी जी आपके ऊपर बेहद प्रसन्न है। साथ ही साथ जो लोग नौकरी करते हैं उनको नौकरी में प्रमोशन और वेतन वृद्धि के योग्य हैं। साथ ही साथ जो लोग नौकरी की तलाश में हैं उनको मनचाही नौकरी भी मिलेगी। साथ ही साथ आपको बता दें, यदि आपका कोई पैसा रुका हुआ है वह पैसा भी आपको जल्द ही वापस मिलेगा। साथ ही साथ आपके व्यापार में जो भी रुकावटें आ रही हैं वे रुकावटें खत्म होंगी और आपके जीवन में अब खुशियां ही खुशियां होंगी। कुंभ राशि वालों, आप अपने जीवन में एक नई खुशी का एहसास करेंगे। माता लक्ष्मी जी की विशेष कृपा आपके ऊपर कुंभ राशि वालों बन रही है। समय आपके लिए पूर्णता पक्ष में है। इस समय का भरपूर लाभ उठाएं और समय को अपने हाथ से ना जाने दें। जी हां दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि है मिथुन राशि। दोस्तों, मिथुन राशि वालों को बता दें माता लक्ष्मी जी की विशेष कृपा आपके ऊपर बन रही है। आपको आने वाले समय में अब आय और नौकरी में पदोन्नति मिलेगी। व्यापार में अचानक लाभ होगा और आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। सभी अधूरे आर्थिक कार्य पूरे होंगे। साथ ही साथ परिवार में शांति व आनंद का वातावरण रहेगा। आपको कोई बड़ी खुशखबरी मिल सकती है।
माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपके सभी कार्य सफल होंगे, व्यवसाय में अचानक लाभ होगा। इस समय आपके लिए अनेक योग्य बन रहे हैं। माता लक्ष्मी जी की कृपा से ही मिथुन राशि वालों अब आपके जीवन में अपार खुशियों की प्राप्ति होने वाली है, जिससे आपके जीवन में खुशियां ही खुशियां होंगी। साथ ही साथ जो लोग नया वाहन या मकान खरीदने को लेकर कोई योजना बना रहे हैं तो वह योजना भी इनकी अवश्य ही सफल होने वाली है। संतान प्राप्ति का भी सुख आपको मिलेगा, कहना गलत नहीं होगा। मिथुन राशि वालों, माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से अब समय आपके लिए पूर्णता पक्ष में रहने वाला है। समय का भरपूर लाभ उठाएं और समय को हाथ से ना जाने दें। दोस्तों, इन छह राशि वालों को मौनी अमावस्या के दिन स्वयं माता लक्ष्मी जी खुद करोड़पति बना रही हैं। इनका भाग्य सातवें आसमान पर है। तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा हमें सब्सक्राइब करके वीडियो लाइक कर दें।